ब्रिटेने गतो 24 घंटे प्राई 11,000 मानुषे देहे करोनावारा शनकतो हुए छे। इसमय करोनाई मृत्त हुए छे एक्षो आर्चोली जोनेर। एदिके एक दीनेर ब्याबोधाने ब्रिटेने ओमिक्रोना आक्रांतो शंका प्राई दिगुन हुए गाछे। गतो 24 घंटे आक्रांतो हुए छेन दूशो उनो पंचास जोन। एनिए ब्रेटेने 80 बिशी मानुष ओमिक्रोने आक्रांतो हुए छे। उन्नो दिक ओमिक्रोने नियोंत्रोने राखते शार कारेर वार्किंग फ्रम होम निती हॉस्पिटेलीटी खाते नेती बाचुक प्रभाब फेलते शुरू कोरे छे। विस्ता एतो रेपोर्टे। गतबोचरे क्रिस्टमास मौशुमे कोरना वाइरास एड आलफा वेरियंट एन्नेचेस शुरूपर तीब्र चाप त्रिष्टे कोरे छीलो। तखनो वैक्सियन चालू हॉए नी। ताय कारूरी तखन चिकाग्रोहन करा हॉए नी। किन्तो अमिक्रोने खेतरे की हवे। दुई शप्त परेशे धाखाया गाछे। PCI टेस्टे प्राप्त अमिक्रोने आकरांत मानुशेर शुंखा शुन्नु थेके बेरे 6 शतांग्स हुए गाछे। प्रती दुई थेके तीन दीनेर मुद्धे अमिक्रोने आकरांते शुंखा दिगून हुए जाच्छे। एथेके बुथा जाए एई वाईरास ओती दुईतो शुंक्रोमीत हुए। एभाभे चोलते थाकले आगामे कईक सब्तायर मुद्धे ड्याल्ता शह पूर्ण शकल करोनावाईरास के छाडिये सब्ते शक्ते शायल हुए उडबे अमिक्रोन व्यारियांट। अमिक्रोने आकरांत मानुशेर अधिकांशो हालका उसुष्त हन। एर उन्नतमो कारण होलो तादेर टिका नेहा आछे। किन्तु तार परो एनेचेसे जन्नो समस्टा सिष्टी करते पारे अमिक्रोन। एई संग्रद सरकार्य उपदेश्टा कमिटी बोल छे प्रयोजोनियो नियंद्रन आरोप करा ना होले प्रती दिन अमिक्रोने आकरांत एक थेके 2000 मानुश हास्पाताले भोर्ती होते पारे। एई महुर्ते डेल्टा आकरांत होए प्रती दिन गरे 700 मानुश हास्पाताले भोर्ती होते आर गता जानुवरी माशे आलफा वेरियेंट आकरांत होए दोईनिक हास्पाताले भोर्ती संखा छीलो 4000 थाका 10,000 माइरल ओषुद मुपिरावी टेस्ट कराते देया हवे। तारा एई ओषुद भाषाई निये जेते पार्वेन। थे एई ओषुद शेबन करले हास्पाताले भोर्ती एबंग मृर्त्तु संभावना प्राई 31,000 कोमे जाए। एदिके इंग्लेंडे कोर्णा सास्तविधी आरो कठर कोरते गिये शरकार वार्किंग फ्रोम होम निति ग्रहन कराई मिस्ट्र फ्रतिक्रिया देखाचेन जानगन। उत्षबर मोशु में हस्पिटलेटी इंडेस्ट्री ब्यावस्ट्राय अनेस्ट चोयता एबंग अशौंत्र स्रिष्ट्री कोरे छे वार्किंग फ्रम होम निति एक देके ओमेक्रोनेर संक्रमान जूंकी और अनोल देके व्यावस्ट्राय एवं और्थनीचे दे प्रभाब सब केशे मिलिये एक जी अनेस्टित समय देके एगी जाची आमरा जियर रह्मन, TV1 Newsdesk